सोलह तारीख सोलह अप्रैल और मैं जा रहा हूँ कामतानाथ की परिक्रमा के लिए। और ठीक कामतानाथ जो है वो सामने आप देख रहे हैं पहाड़, यहाँ से दस रुपये लगता है ऑटो का और बाकी वहाँ पहुँच करके आपसे जानकारी शेयर करता हूँ। रामघाट से कामदगिरि की जो परिक्रमा होती है उसका जो डिस्टेंस है वो डेढ़ किलोमीटर है। अगर आप रामघाट से ऑटो से आते हैं तो दस रुपये आपका लगता है और अगर आप पैदल आते हैं तो पंद्रह से बीस मिनट में आप पहुंच जाएंगे। जी ये सामने आप देख रहे हैं पहाड़ जो है वो कामदगिरि यही पर्वत है और यहाँ पर आपको रहने के लिए बहुत सारे धर्मशाला मिलेंगे जो कि आपसे सौ रुपये लेते हैं प्रति व्यक्ति का। अगर आप फैमिली के साथ हैं और वहाँ पे कमरा लेंगे तो आपका पाँच सौ रुपये में आपको कूलर वाला कमरा मिल जाएगा जिसमें आप तीन से चार लोग आराम से रह सकते हैं। जिसके लिए मैंने एक अलग से वीडियो बनाई है कि अगर आप रामघाट में आश्रम देख रहे हैं, करीबन मैंने दस ऐसे आश्रम देखे हैं जहां पर आप आकर के रुक सकते हैं। यह है कामदगिरि, दर्शन करिए इनके। और यहाँ से हम जो है आगे चलेंगे दर्शन करते हुए। यह है कामदगिरि मंदिर और आगे की जो परिक्रमा है हमारी यहीं से शुरू होगी। ये पूरा मंदिर है जहाँ पे लोग पूजा पाठ करते हैं आकर के। अभी परिक्रमा के बाद फिर से मैं एक बार यहाँ पर आऊँगा और परिक्रमा जैसे होगी फिर यहाँ से वापस चलेंगे। अब चलते हैं हम यहाँ से परिक्रमा पर। अभी मेरी जो है वो कामदगिरि की परिक्रमा शुरू हो चुकी है और मुझे अपने पिताजी की याद आ गई, पापा की याद आ गई, क्योंकि इसके पहले जब मैं अपने पापा के साथ आया था तो करीबन शाम को सात बजे हम लोगों ने परिक्रमा शुरू करी थी और आठ बजे तक परिक्रमा पूरी हो गई थी। आठ बजे की परिक्रमा के बाद जो है यहाँ पर कामदगिरि की जो है वो आरती हुई। आरती में सम्मिलित होकर के हम वापस गए। तो आज जो है वो पूर्णमासी है, लेकिन क्षमा करिए मैंने अपनी वीडियो में अमावस्या के बारे में जिक्र किया जो कि पूर्णमासी है और पूर्णमासी को इसकी जो परिक्रमा है उसका महत्व होता ज़्यादा। तो दिन में जो है इस तरह कई सारे लोग यहाँ पर हैं और परिक्रमा इस समय शुरू हो चुकी है। हमारी अभी आधी परिक्रमा पूरी हो चुकी है और आधी के लिए अभी आधे घंटे का और वक्त लगेगा और जल्दी से जल्दी जो यात्रा है वो संपन्न हो जाएगी। और फिर उसके बाद कामदगिरि के दर्शन के बाद हम निकलेंगे रामघाट, फिर स्नान होगा। और फिर ये है पर्वत जो कि कामदगिरि की परिक्रमा यहाँ पर लोग करने आते हैं पूर्णमासी के समय पे।
टोटल पाँच किलोमीटर की ये परिक्रमा है और लगभग एक घंटे का वक्त लगता है। और एक घंटे में आप अगर ठीक से परिक्रमा करते हैं तो आपकी परिक्रमा पूरी संपन्न हो जाएगी। कामदगिरि की परिक्रमा के दौरान जो पहला आपको एक दर्शन करने का मौका मिलेगा वो है श्री राम जानकी महल। और श्री राम जानकी महल के अंदर अभी हम चलेंगे और देखते हैं कि यहाँ पर क्या है। तो ये है इसका स्थान, श्रीमद् गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज की जो है हस्तलिखित पुस्तक है, उसके दर्शन यहाँ पे होते हैं। जय श्री राम, जय हो प्रभु। तो ये है एक महल जबकि लोग आकर के यहाँ पे दर्शन करते हैं। और ठीक यहाँ से कामदगिरि आप सामने देखिए पहाड़, और ये जो सामने है वो आपका हनुमान धारा। इसके बाद जो तीसरा मंदिर है आपका वो श्री गुरु वशिष्ठ आश्रम। और आप में से बहुत सारे लोगों को बता देता हूँ जो हमारे माता जी के दर्शन करें।
जय हो माता। फोटो यहाँ से बनवा लो भैया, तुरंत दिया जाएगा। मैं
आपको ये दूसरा साक्षी गोपाल मंदिर मिलेगा, यहाँ पर आप आकर के जो है वो दर्शन कर सकते हैं। यह स्थान है सीताराम सीताराम कहिए और परिक्रमा करके आगे बढ़िए। श्री राम जय राम।
सरयू कुंड है जो कि यात्रा के दौरान यहाँ पर आकर के लोग विश्राम करते हैं। और ये पहले जो यहाँ पर था वो पानी था, जो कुंड टाइप का देख रहे हैं वहाँ पे जल था, लेकिन इतनी गर्मी है जिसके कारण ये सूख चुका है। यहाँ पे लोगों की बैठने के लिए व्यवस्था है। तो ये इस यात्रा के दौरान जो है अगर आप कभी भी यात्रा करते हैं तो परिक्रमा करने के बाद यहाँ पर ये वो स्थान है जहाँ पर आप बैठ करके सरयू कुंड में विश्राम कर सकते हैं। और अभी हम लोगों की कामतानाथ की जो परिक्रमा है वो संपन्न हो चुकी है। पाँच किलोमीटर की जो परिक्रमा है वो पूरी हो चुकी है। और यहाँ कामतानाथ का मंदिर है। ये है वह स्थान जहाँ पर आप कामतानाथ के दर्शन करेंगे, जो मैंने शुरुआत में दिखाया था। यही मंदिर है। और पूरी परिक्रमा जो है वो मेरी हो चुकी है। ठीक जो अभी समय हुआ है वो साढ़े दस हुआ है। ये आप देख रहे हैं सामने। परिक्रमा संपन्न होने के बाद चलिए दर्शन करते हैं। तो इसी के साथ हमारी यात्रा संपन्न हो चुकी है, परिक्रमा जो है पूरी हो चुकी है कामदगिरि की। और हम यहाँ से रामघाट की ओर चलते हैं।